तोडेवी आर गूइंग तो डिसकस अबाउट ट्लैबेश जॉर्डन कोईफीशिंट डैट इस सीजी कोईफीशिंट एंड इस टॉपिक ओफ एमेसी क्वांटम मेकैनिक्स और यह बेसिकली एक्जाम में बहुत बार आ जाता है कि प्रूफ सीजी कोईफीशिंट और वाट ड कोईफीशिंट को डिसक्राइब करते हैं उसी को कहते हैं सीजी कोईफीशिंट जो हम आगे देखेंगे अब बेसिकली सीजी कोईफीशिंट का प्रूफ और सीजी कोईफीशिंट समझने से पहले हम इसका बेसिक पता होना चाहिए किसका ओरीजिन कहां से हुआ सो हमारे पा निकाला तो यह कॉम्मुटेशन मुझे क्या मिलता है आयोटा एच कट हो आपको कम्मुटेशन निकालना आता होगा जैसे कि फॉर एक्जामपल एक्स का अगर मिरको यह लीनिया मोमेंटम और वेरेबल एक्स का निकालना है तो यहाँ पर पी को हम लिख सकते माइनस आयोटा एच कट डेल अपन डेलेक्स और जब इसका कम्मुटेशन हम निकालेंगे तो यह हमको निकल के आएगा आयोटा एच कट डेट मींस देट कि हम मोमेंटम और पॉजीशन को साइमल्टेनस ली डिटमाइन नहीं कर सकते यह चीज़ हमने देखी थी हेजनबर्ग अंसर्टेनि कर अगर किसी चीज़ का कम्मुटेशन हमको कुछ वैल्यू देता है कुछ वैरिअबल देता तो देट मिंस डेट वो उसका एरर है मिंस हम दोनों क्वांटिटीज को एक साथ डिफाइन नहीं कर सकते हैं एक साथ केलकुलेट नहीं कर सकते हैं जैसे कि फॉर एक्जांपल हम वेल्यू हमें 0 मिलता है अब इसका हम चाहे तो Z component ले ले चाहे X component ले चाहे Y component ले इन सब का Commutation हमको मिलता है 0 that means that हमको Error मिला है 0 which means कि हम L square और L Z L X और L Y को एक साथ simultaneously measure कर सकते हैं हम इसका value एक साथ measure करके निकाल सकते हैं यह दोनों आपस में independent है दोनों का दोनों आपस में dependent नहीं करेंगे एक की वज़े से दूसरे में कोई change नहीं आएगा तो यह था basic जो चीज हमको यहां पर जानना था इसको पढ़ने से पहले अब देखते हम consider two non interacting system हमें यहां दो non interacting system लेंगे non interacting system means जो एक system होगा उसमें जो भी changes आएंगे वो दूसरे system को affect नहीं कर रहे होंगे तो हमने यहां system लिए है 1 & 2 with angular momentum J1 & J2 अब हम यहां angular momentum ले रहे हैं J1 या J2 आप L1 L2 ले सकते हैं तो angular momentum हमने यहां लिया J1 J2 J1 जो है वो first system का angular momentum है और J2 second का और के दोनों system है non interacting let their eigen state be अब हम यहां पर इनकी eigen state define करेंगे यह जो हमने इसको लिखा है cat operator में लिखा है आपको मालूम होगा कि यह जो sign होता है cat का होता है और यह जो sign होता है यह वाला यह होता है cat J2 और M2 अब यहां पर अब आपने देखा होगा कि J square when operating on J and M value क्या मिलती है हम इसके eigen values क्या मिलती है हमारे पास अगर quantity है J square अगर हम यानि की angular momentum square अगर हम यहां पर J M पर operate कराते हैं तो इसका हमको eigen value मिलता है J into J plus 1 H cut square और J, M तो J square जब किसी function पर operate होता है हमको इसका eigen value मिलता है J into J plus 1 और H cut square तो यहां से अगर अपन first system की बात करेंगे तो उसको हम लिखेंगे J1 square J1, M1 हमको कितना मिलेगा J1, J1, J1 plus 1 H cut square और J1, M1 हमको यह value मिल जाएगी similarly अगर हम Z component के लिखेंगे तो यहां पर क्या होगा जब भी हम J, Z यानि की angular momentum के Z component की अगर हम बात करते हैं और इसको operate कराते हैं तो state पे किसी आइगन state पे तो हमको इसका जो आइगन value मिलता है वो मिलता है M, M अब यहां पे M, H cut और हमें मिलेगा J, M हमें यह value मिलती है एक second तो हमें कुछ यह value मिलेगी actually there is some mistake it will be M, means यह होता है अगर यहां पे J, Z operate होता है J, M पे तो हमें value मिलती है M, H cut J, M अब क्योंकि हमने यहां पे क्या square दे रखा है तो यहां पे जब angular momentum का Z component होता है तो वो होता है M, H cut J, M cancel that square क्योंकि यह क्या ले रहे हम component ले रहे हैं और J, Z का value हमको मिलता है वो मिलता है M, H cut तो अगर हमने यहां square कर दे तो हमको यहां M square, H cut square करना पड़ेगा पर उसकी ज़रूरत नहीं हमें सिफ define करना है कि अगर हम angular momentum का Z component लेंगे उसका eigen value हमको M, H cut मिलेगा ठीक है अब क्योंकि हमारा यहां पर हो गया तो यहां से हमको क्या पता चल रहा है कि जो हमारे पस M है M का value कितना vary करता है from plus J1 to minus J1 M2 की बाद करेंगे तो उसकी value vary करेगी from plus J2 to minus J2 इसके बाद हमने क्या बोला था starting में कि दोनों system कैसे non interacting means हम इन दोनों को simultaneously calculate कर सकते हैं दोनों आपस में independent है इस तरह से हम बोल सकते हैं कि अगर हम commutation निकालते हैं J1, J2 का तो भी हमको 0 आएगा और अगर हम angular momentum की square का commutation निकालेंगे वो भी हमको कितना मिलेगा 0 ही मिलेगा यहां से हम कह सकते हैं hence the operator J1 square for first for first system J1 square and J1 Z for second system J2 square and J2 Z form a complete set with a simultaneous eigen state अब क्योंकि अब यह independent है हमने बोला क्योंकि दोनों system independent है तो यह लोग आपस में एक दूसरे को affect नहीं करेंगे इन दोनों का जो values आएगा वो एक दूसरे को कहीं पे भी affect नहीं करेगा तो क्योंकि जैसे हम इनको different different cat operator में लिख रहे थे उसकी जरूरत नहीं है हम इसको एक साथ calculate कर सकते हैं तो एक साथ calculate करने के लिए हमने क्या लिखाया है simultaneous eigen state लिख दिया J1, M1, J2, M2 जहां लग लग लिख रहे थे cat operator को अब साथ में लिख सकते हैं because इनका value एक दूसरे को affect नहीं कर रहा for a given values of J1 and J2 फिर आएगा cat J1, M1 equals to J2, M2 किसके बराबर हो सकता है इन सब के साथ के भी बराबर हो सकता है और ये बाद में M1, M2 के भी equal आ सकता है that is equation number 1 तो hope आपको समझ में आया है क्योंकि हमने define किया था दोनो non interacting state है दोनो simultaneously calculate हो सकते है तो हमने जो cat operator लिखा अब हम उसको सब के लिए define कर रहे है J1, M1, J2, M2 इसका मतलब है J1, M1 करो या J2, M2 करो और इन सब को combine करके J1, M1, J2, M2 या M1, M2 करो that means the same after that for total angular momentum अगर हम total angular momentum निकालना चाहें तो total angular momentum क्या होता है J equals to J1 plus J2 अब यहाँ पे जो total angular momentum होगा वहाँ पे भी J square, Jz का value या J square और J1 square का value या फिर J square और J2 square का value because J is the linear combination of J1 plus J2 J1 plus J2 का addition है और यहाँ पे अगर हम single single state की बात करें that is J1 की बात करें या J2 की बात करें सब का commutation 0 मिलेगा means अगर हम इसका sum कर देते हैं angular momentum का तब भी हमें commutation इसका 0 ही obtained हो रहा है means value एक दूसरे को affect नहीं करेगी simultaneously हम फिर भी calculate कर सकते हैं तो J2 that is J1 J2 means J1 plus J2 JZ यानि Z component of angular momentum J1 square for first state J2 square for second state will have simultaneous eigen state अब इनका simultaneous eigen state है तो हम इन सब को combine करके लिख सकते हैं in a cat J, M, J1, J2 कैसे लिखा है हमने आप चाहो तो यहां M1, M2 भी लिख सकते हो सहीं आना जाएगा और हमने कैसे लिखा है J को लिखा है J1 plus J2 तो यह J जो है वो वता रहे है J1 plus J2 M will showing M1 plus M2 J1 is for first state and J2 for the second state for given values of J1 and J2 this become Jm तो J1, J2 basically Jm बन है this unknown cat Jm can be expressed as linear combination of J1, M1, J2, M2 अब because हमने J1, J2 को एक cat Jm से define किया है और Jm कैसे हमारे पास unknown है तो capital J1 पे operate हो रहा था small J1, M1 और capital J2 पे operate कर रहे थे small J2, M2 अब अगर हम इसको single Jm लिखेंगे that means that it will be J1, M1 and J2, M2 दोनों को define कर रहा होगा for both the states तो इसको J1, M1, J2, M2 की जगा हम direct cat Jm लिखेंगे equals to sigma M1, M2 क्यों sigma हमने लगा है क्योंकि value plus J1 to minus J1 plus J2 to minus J2 जा रहे इसलिए sigma M1, M2 यहाँ पे addition हो रहा है C, J, M, C अब capital C है और सारा उसके नीचे हमको suffix में लिखना है J, M, J for J1 plus J2 M for M1 plus M2 and J1, M1 first state and J2, M2 second state operating on M1 and M2 इसको हमें लिखना है equation number 4 this is the equation number 4 अब यह जो हमारे पास इतना बड़ा coefficient है C, J, M, J1, M1, J2, M2 इसी coefficient को हम लिखते हैं CG coefficient तो this is known as CG coefficient और Wigner coefficient भी कभी कभी आ जाता है यह value is known as CG coefficient या Wigner coefficient multiplying equation number 4 by bra operator M1, M2 अब हम क्यों multiply कर रहे हैं क्योंकि हमें पता है same operator जब एक दूसरे से multiply होता है तो value 1 आता है तो हमने multiply इस ले किया है क्योंकि हमें मालूम है M1, M2 और bra M1, M2 और cat M1, M2 का value आएगा हम मिलेगा 1 तो यहाँ पर जब multiply करेंगे यहाँ से हमें CG coefficient obtained हो सकता है तो इस CG coefficient को निकालने के लिए हमने यहाँ पर multiply किया है bra M1, M2 से तो direct हमें CG coefficient मिल गया और यहाँ पर हमको इदर multiply करेंगे तो हमें मिला है bra M1, M2 and cat Jm अब यह जो equation number 5 है इस equation number 4 में जो यहाँ पर CG coefficient है उसका value हम लिखेंगे equation number 5 से तो अगर हमने value लिखा तो यह जो Jm था वो है Jm वैसा का वैसा हमने लिख दिया equals to sigma M1, M2 अभी CG coefficient की जगा हमें क्या लिखना है यह जो value हमने निकाली है that is bra M1, M2 cat Jm and cat M1, M2 तो यहाँ पर आपका proof end होता है लिए बाक प्राइब जिए बाक की आपका रहए और यह हमने लिए भी का आपका विए